कंगना रनौत इन दिनों धाकर की शुटिंग में बीजी थी लेकिन अब उन्हें धमकी मिली है शुटिंग बंद करने की इस फिल्म के लिए कंगना काफी मेहनत कर रही है और अपने एक्शन सिक्वेंस को खुद ही कर रही है जिससे उनके वीडियो आएद दिन सोशल मीडिया अकाउंट्स पर डाले जा रहे हैं जासूसी थ्रिलर धाकर की शुटिंग कर रही वॉलिवूड अविनीतरी कंगना रनौत ने लगातार दस रातों तक शुटिंग करने के बाद सेट से एक फोटो शेयर की शुकरवार को कंगना ने जो फोटो ट्विट की है उसमें वे आक घंटी की शिप्ट ने रात से सुबह कर दी लेकिन हमारे निर्देशक इस मोड में हैं कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूगा वैसे मैं पूरी तुम्हारी ही हूँ इसे और उपर ले जाएं अन्त में उन्होंने हैश्टग लगा कर अपनी फिल्म धाकर का नाम लिखा है अपने अभीने कोशल की तारीफ करती हुए हाल ही में कंगना ने ट्विट किया था मैंने जितनी बड़ी रेंज में परफॉर्म किया है दुनिया में अभी ऐसी कोई अभीनेत्री नहीं है जिसने ऐसा किया हूँ मैं बहस के लिए तयार हूँ यदि धर्ती पर कोई और अभीनेत्री से जादा रेंज दिखा सके तब तो मैं इस बात पर गर्व करने का अनंद ले सकती हूँ आपको बता दें कि धाकड एक स्पाई थ्रीलर है जिसमें कंगना एजेंट अगनी की भूमिका निभाएंगी वहीं अरजुन रामपाल रुद्रवीर नाम के किरदार में नजर आएंगे ये फिल्म 1 ऑक्टूबर 2021 को रिलीज होने वाली है इसके अलावा कंगना फिल्म थलाईवी में तमिल नाडू की दिवंगत पूर्व मुकि मंत्री जैल अलीता का किरदार निभा रही है फिल्म में एक्ट्रिस के कई लुक पहले ही चर्चा का विशे बन चुके हैं और फैंस का भी बढ़िया रिस्पॉंस मिला है ये फिल्म रिलीज के लिए तयार है इस फिल्म के अलावा कंगना तेजस में भी काम कर रही है इस फिल्म में वो भारती वायू सीना की एक फाइटर पाइलिट के किरदार में नजर आने वाली है तो अगना जितनी मेहनत कर रही है क्या इस पर कोई शक है आखिर क्यूं डिरेक्टर को संतुष्टी नहीं मिल रही है जरूर बाता है बहुत सारे कमेंट करें सुझाओ दे देखते रहें बेगस क्रेंट